वोई सिरसा में कार फ्रीडी को लिकर एस्पी और पिट जेन से हमारे सम्भाद आता नकुल जसुजानिक खास बाचित की हैं क्या कुछ आगया आप सुनें सिरसा के एस्पी आज अपने घर से पैदल निकले हैं आप तस्वीरे देख रहे हैं इसकी वज़ा भी हम आपको बताएंगे लेकिन पहले आपको हम तस्वीरे दिखा रहे हैं कि अपने पूरे लावलशकर के साथ अपने टीम के साथ आज ओफिस जो है वो पैदल निकले हैं क पूरी टीम उनके साथ है और बिल्कुल तस्वीरों में देख रहे हैं सर आज आपने फैसला लिया विश्व कारमुक्ति दिवस है क्या कहीं अज विश्व कारमुक्ति दिवस या वर्ल्ड नोकार डे हैं तो सबसे यह अवान किया गया है कि कोई भी अपना परसनल वहिकल यूज ना करें और अगर मैं पुलिसिंग परस्पेक्टिब में बोलू तो जो परसनल वहिकल की जगे अगर हम पब्लिक ट्रांसपोर्ट तो एक तो बहुत ज़रूरी है दूसरा इन्वार्मेंटल परस्पेक्टिव से यह बहुत अच्छा इनिशेटिव है कि पैदल चलना साइकल पर चलना है पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज करना तो इससे पॉलिशन कम रहता है तीसरा यह कि फिट भी रहते हैं हम लोग हैल् जबान करता हूं कि कम से कम पांच क्लिम्टा रोज वो पैदल चले है और ड्यूटी के टाइम भी वो लोग पैदल चल सकते हैं इससे गश्ट भी हो जाती है पर एरिया में प्रेजन्स भी हो जाता है और पब्लिक से मिलना हो जाता है असानी से तो यह तीन चार इंपोर्ट हैं वो अब हमारे साथ खबरिया भी तक की टीम के साथ निकले हैं और कुछी दूरी पर आपको कारायले दिखा दू आफिस ओफ दा सुप्रेटेंडेंड आफ पुलिस कारायले पहुंच गए हैं और पुरा लावलक्ष कर पूरी टीम उनके साथ है तो बिलकुल विश्व क कार मुक्त दिवस आज मनाया जा रहा है और सिर्सा के एस पी अपने घर से कारायले में पैदल पहुंचे हैं सिर्सा से नकुल जिसूजा खबरी अभी तक